Hello dear students, states of matter में पिछली वीडियो में मैंने आपको solid liquid gas सब चीज़ कंप्लीट करवा दिया है। आज इस वीडियो में states of matter में हम डिफरेंस देखेंगे solid liquid और gas के बीच में। इसका कंप्लीट वीडियो तो मैंने अलग अलग बना कर रखा है, solid का अलग, liquid का अलग और gas का अलग। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उन वीडियोस को देख सकते हो। इस वीडियो में हम कंपैरिजन करेंगे कि solid के केस में क्या होता है, liquid के केस में और gas के केस में क्या होता है। इन तीनों के बीच में हम डिफरेंस देखने वाले हैं, ठीक है। तो देखो, solid जो होता है, solid का एक डेफिनेट शेप होता है, लेकिन liquid का कोई भी डेफिनेट शेप नहीं होता है और gas का भी डेफिनेट शेप नहीं होता है। डेफिनेट इनडेफिनेट शेप होता है का मतलब कोई पर्टिकुलर कोई शेप नहीं है। आप liquid को आ, किसी बाल्टी में डाल दो तो बाल्टी का शेप ले लेगा, ग्लास में डालो ग्लास का शेप ले लेगा, कटोरे में डालो कटोरे का शेप ले लेगा। और gas का तो वैसे भी कोई शेप होता ही नहीं है, ठीक है। solid के केस में solid का एक डेफिनेट वॉल्यूम होता है, जैसे कि एक मार्कर है तो ये मार्कर जितना स्पेस घेर रहा है पर्टिकुलर उसका एक वॉल्यूम है। liquid का भी एक वॉल्यूम होता है, इसलिए क्योंकि अगर आप liquid को किसी भी चीज में डाल के रखोगे तो जितना उसमें भर सकता है वो उसका वॉल्यूम हो जाता है, ठीक है। gas का कोई भी वॉल्यूम नहीं होता है। उसके बाद solid का, solid के केस में जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज्यादा होता है, मैक्सिमम होता है। liquid के केस में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन solid से कम होता है, यानी कि इनके पार्टिकल्स के बीच में अट्रैक्शन तो होता है लेकिन solid से कम होता है। और गैसेस के पेज, गैस के केस में जो उनके पार्टिकल्स होते हैं गैस के, उनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एकदम मिनिमम होता है, एकदम लीस्ट होता है, ठीक है, नेग्लिजिबल होता है आप बोल सकते हो। solid के केस में solid को आप कंप्रेस नहीं कर सकते, इसी तरह liquid को भी आप कंप्रेस नहीं कर सकते। आपके पास पानी या पानी, पानी को कंप्रेस करके देखो, आप कंप्रेस नहीं कर पाओगे। गैसेस के केस में अब देखो, गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं वो दूर दूर उड़ रहे होते हैं, लेकिन फिर भी आप उनको कंप्रेस कर सकते हो। इसका बेस्ट एग्जांपल मैं बताता हूं, अगर आपको किसी सिलेंडर में गैस को फिल करना है तो आप कैसे करोगे? जब तक आप कंप्रेस नहीं करोगे तब तक आप उसको फिल नहीं कर सकते। आप कंप्रेस उसको हाथ से तो करोगे नहीं, प्रॉपरली उसका कोई मशीन होता है जिसमें एक प्रेशर दिया जाता है और उस प्रेशर से गैस को कंप्रेस किया जाता है, और बहुत सारे गैस को मिक्स करने के लिए भी उस कंप्रेशर का यूज किया जाता है, ठीक है। इसके बाद solid के जो पार्टिकल्स होते हैं इनका जो काइनेटिक एनर्जी होता है वो बहुत मिनिमम होता है, क्योंकि पार्टिकल्स बहुत आसपास होते हैं solid के केस में, तो वो केवल वाइब्रेट हो सकते हैं थोड़ी से अपने ही जगह में, वो हिल डुल नहीं सकते, तो उनका जो काइनेटिक एनर्जी होता है वो सबसे कम होता है। liquid के केस में जो काइनेटिक एनर्जी होता है पार्टिकल्स का वो solid से थोड़ा ज्यादा होता है, क्योंकि liquid के जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में थोड़ा थोड़ा गैप होता है, solid से थोड़ा ज्यादा गैप होता है। और वहीं अगर आप गैस की बात करो तो गैस के केस में जो पार्टिकल्स होते हैं बहुत दूर दूर होते हैं, इसलिए उनका जो काइनेटिक एनर्जी होता है वो मैक्सिमम होता है।
और solid के केस में जो पार्टिकल्स होते हैं वो फ्रीली मूव नहीं कर सकते हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं, बाइंड रहते हैं, इस कारण से वो मूव नहीं कर सकते। liquid के केस में solid से ज्यादा मूवमेंट पॉसिबल है। अगर उसमें दो liquid को आपको मिक्स करना हो तो एक दूसरे के ऊपर से वो पार्टिकल्स जा सकते हैं, स्लाइड हो सकते हैं। और गैसेस के केस में जो पार्टिकल्स होता है वो फ्रीली मूव हो सकते हैं क्योंकि इनके बीच में बहुत सारा स्पेस होता है। ठीक, तो ये एक छोटा सा वीडियो था solid, liquid और गैस के बीच के डिफरेंस के बीच में, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इन पॉइंट्स को अगर आप ध्यान में रखोगे तो आंसर याद करना आपके लिए बहुत ईजी होगा। और इसका जो, अ, डिटेल आंसर होगा या फिर इसी चीज को मैं आपको, अ, नोट्स के रूप में आपको कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा, आप वहां से इसको नोट डाउन कर सकते हो। ठीक, तो ये हो गया लेक्चर नंबर 6। नेक्स्ट वीडियो में अपन इसका आगे का पोर्शन देखेंगे और नेक्स्ट वीडियो का जो लिंक होगा वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।